अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, ये हमारे साथ class 9 mathematics है exercise 2.3। इसमें आज हम क्वेश्चन नंबर 1 को सॉल्व करते हैं और इसमें हम index और radicand फाइंड करेंगे। तो ये हमारे साथ क्वेश्चन है यानी under root eleven divide by y. तो इसमें हम यानी index फाइंड करेंगे और radicand के इसमें हमारे साथ radicand कौन सा है और index कौन सा है। तो सबसे पहले हम ये पार्ट लेते हैं यानी सोल्यूशन नंबर 1। तो ये क्वेश्चन हम अगेन लिखते हैं 11 डिवाइड बाय वाई। अब यहाँ पे अंडर रूट की वैल्यू हमारे साथ यानी 2 है, तो हम यहाँ पे index लिखेंगे और radicand लिखेंगे कि इसमें हमारे साथ index क्या है और radicand क्या है। तो अंडर रूट के वैल्यू हमारे साथ 2 है, तो हम यहाँ पे index में 2 लिखेंगे और radicand यानी जो अंडर रूट में है यानी इसको हम radicand कंसिडर करते हैं क्योंकि ये हमारे साथ radicand है। तो ये हमारे साथ index हो गया 2 और radicand हमारे साथ 11 बाई वाई हो गया। अब हम यानी सोल्यूशन नंबर 2 लिखते हैं। तो ये पार्ट हम लिखते हैं यानी 3 अंडर रूट थर्टीन बाई थ्री एक्स। तो यहाँ पे हमारे साथ index यानी गिवन है, यहाँ पे 3 है तो हम index में 3 लिखेंगे और radicand में हम यानी 13 डिवाइड बाई थ्री एक्स लिखेंगे। तो radicand हमारे साथ 13 डिवाइड बाई थ्री एक्स हो गया। इसी तरह 5 अंडर रूट ए बी यानी ये हमारे साथ सोल्यूशन नंबर 3 हो गया। हम यहाँ पे ये क्वेश्चन अगेन लिखते हैं 5 अंडर रूट ए बी स्क्वायर। तो फर्स्ट हम यहाँ पे index लिखते हैं और अगेन हम यहाँ पे radicand लिखते हैं। तो index हमारे साथ 5 गिवन है तो हम यहाँ पे 5 लिखते हैं और radicand में हम यहाँ पे ए बी स्क्वायर लिखते हैं। तो ये हमारे साथ index और radicand में डिफरेंस जो हमने यहाँ पे फाइंड किया इसको हमने यहाँ पे लिखा। अब हम क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ चलते हैं। तो इसमें हम यानी transform the following radical into exponential form यानी इसको हम एक्सपोनेंशियल फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम अंडर रूट 36 लिखते हैं यानी फर्स्ट पार्ट हमने यहाँ पे लिखा। अब हम इसको एक्सपोनेंशियल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो ये 36 अपनी जगह पे आ गया और अंडर रूट वैल्यू हमारे साथ 1 बाई टू है, तो ये हमारे साथ यानी एक्सपोनेंट हो गया, यानी एक्सपोनेंशियल फॉर्म में ये कन्वर्ट हो गया। अब हम यानी पार्ट 2 फाइंड करते हैं। तो अंडर रूट 1000 इसको हम एक्सपोनेंशियल फॉर्म में इस तरह लिखेंगे, 1000 अपनी जगह पे आ गया और अंडर रूट वैल्यू हमारे साथ तो 1 बाई टू है, तो हम इसको एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखते हैं। अब इसी तरह हम पार्ट थ्री को सॉल्व करते हैं, अंडर रूट एट यानी थ्री अंडर रूट एट, तो एट अपनी जगह पे हम लिखते हैं और यहाँ पे अंडर रूट की वैल्यू यानी थ्री गिवन है तो हम इसको इस तरह लिखेंगे वन बाई थ्री, यानी ये भी हमारे साथ एक्सपोनेंशियल फॉर्म में हो गया। अब हम पार्ट फोर की तरफ चलते हैं। तो हम क्वेश्चन वन टाइम यहाँ पे लिखते हैं। तो यहाँ पे यानी अंडर रूट की वैल्यू एन है तो हम इसको इस तरह लिखेंगे, ये क्यू अपनी जगह पे आ गया होल वन बाई एन, यानी ये भी हमारे साथ एक्सपोनेंशियल फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर फाइव लिखते हैं, under root five minus six a square whole three. अब हम इसको इस तरह लिखेंगे, यानी फाइव माइनस सिक्स ए स्क्वायर अपनी जगह पे आ गया और ये थ्री भी अपनी जगह पे हमने लिखा और यहाँ पे अंडर रूट की वैल्यू हमारे साथ वन बाई टू है तो हम इसको वन बाई टू लिखते हैं। अब इसको मज़ीद सिंप्लीफाई करते हैं, five minus six a square, अब ये थ्री इसके साथ मल्टीप्लाई करें तो थ्री आ गया और ये टू अपनी जगह पे आ गया, तो ये हमारे साथ एक्सपोनेंशियल फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। इसी तरह क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ चलते हैं, जो हमारे साथ यानी three under root minus sixty four की बराबर है। तो हम यहाँ पे सोल्यूशन लिखते हैं और यहाँ पे अंडर रूट की वैल्यू यानी थ्री गिवन है तो हम अंडर रूट की जगह पे यानी वन बाई थ्री लिखेंगे, तो सिक्सटी फोर यानी माइनस सिक्सटी फोर अपनी जगह पे आ गया और ये थ्री हमारे साथ वन बाई थ्री हो गया। तो ये सारे क्वेश्चन हमने एक्सपोनेंशियल फॉर्म में कन्वर्ट किए।